हेलो एवरीवन, तो आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में अपन फेयर वैल्यू गैप के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं कि फेयर वैल्यू गैप क्या होता है, राइट। एंड इसको आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं एंड इसका trading पैटर्न क्या होता है। साथ ही साथ अपन जानेंगे कि चार्ट पे आप इसको इम्प्लीमेंट करके एंट्री एंड एग्जिट पॉइंट कैसे प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके सामने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया हुआ है, इसी स्ट्रक्चर के माध्यम से अपन सारी चीज़ें समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है कि मैं आपको धीरे-धीरे सारी चीज़ें बता देता हूँ। यहाँ से मार्केट मान लीजिए आपका कोई डाउन साइड में मार्केट आया, देन ये एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मार्केट क्या होता है कि इस जोन से या आप सपोर्ट रेजिस्टेंस कुछ भी मान लीजिए, वहाँ से आपका मार्केट अप जाने का ट्राई करता है, राइट। तो सबसे पहले मार्केट क्या करता है, ये एक कैंडल बनाता है, देन मार्केट का ये सेकंड कैंडल हो गया, ये थर्ड कैंडल हो गया, ये फोर्थ कैंडल हो गया और ये फिफ्थ कैंडल हो गया, राइट। मार्केट ने क्या किया कि पांच कैंडल बनाए बैक टू बैक। अब इन कैंडल्स में क्या होता है कि सबसे पहले अपने को देखना है फर्स्ट कैंडल। फर्स्ट कैंडल आप किसी को भी ले सकते हैं, क्यों ले सकते हैं, जहां पे आपको कंसीडर करना है, ठीक है। ज़्यादातर केस में आपको क्या करना है, जहां से आपका मार्केट इंस्टेंट एंड अच्छा खासा पुल बैक लेगा वहीं पे आपको देखना है, ये चीज़ें उसी के नियर बाई आपको मिलेगी, ठीक है। तो मान लीजिए आपका मार्केट जो है कुछ इस तरीके से रन हुआ, देन यहाँ से अप पकड़ता है, तो आपका फर्स्ट कैंडल ये हो गया। तो फर्स्ट कैंडल का हाई पॉइंट जो है ये वीक हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है, ये वीक हो गई। तो यहाँ पे first candle opening and closing की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मार्केट का ये हो गया हाई एंड इस कैंडल का ये लो गया लो वाला पॉइंट, राइट। तो आपको क्या करना है, यहाँ लिखा हुआ है जब भी आपका मार्केट अगर अप साइड में जाता है, if market is going up direction, ठीक है, फर्स्ट कैंडल का हाई, यानी कि ये जो फर्स्ट कैंडल है इसका हाई पॉइंट हो गया ये वाला, ठीक है, फर्स्ट कैंडल का हाई एंड थर्ड कैंडल का लो, ये सेकंड कैंडल है, इससे अपने को कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इसको देखना भी। थर्ड कैंडल कौन सी, ये वाली, तो यानी कि फर्स्ट कैंडल का हाई एंड क्या हुआ, थर्ड कैंडल का लो बचता है, इनके बीच का जो गैप होता है उसे फेयर वैल्यू गैप कहते हैं, ठीक है। मैंने काफ़ी इजी वे में आपको समझाया, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा कि फेयर वैल्यू गैप क्या होता है। अगेन रिपीट कर देता हूँ, फर्स्ट कैंडल का हाई एंड थर्ड कैंडल का लो जब मार्केट आपका अप जा रहा है, ठीक है। अगर आपका मार्केट डाउन होता है तो उस केस में आपको क्या कर देना है, उल्टा कर देना है, ठीक है। ये कैसे होगा अब ये भी देखेंगे। अब देखिए ये आपकी बन गई फर्स्ट कैंडल अपन की, ये हो चुकी थी, ठीक है, ये अपन ने फर्स्ट कैंडल समझी थी, बट इस फर्स्ट कैंडल को हटा देते, अब आगे बढ़ते, ये अपनी सेकंड कैंडल। तो सेकंड कैंडल पे यहाँ से देखते हैं, सेकंड कैंडल पे है हाई और ये सेकंड कैंडल मतलब थर्ड कैंडल हो गई, इसको छोड़ दो और ये कैंडल।
आप जिस भी कैंडल को पकड़ो उसका फर्स्ट हाई देख लेना, आप किसी भी कैंडल को कंसीडर कर सकते हो। आप चाहो तो इस कैंडल को फर्स्ट मान के इसका हाई देखो यहाँ पे, एंड आपकी ये सेकंड कैंडल ये वाली ये जो है इसको छोड़ देंगे, और थर्ड कैंडल हो गई कौन सी, ये वाली। तो इसका लो देखेंगे तो ऑलरेडी इसके हाई को ब्रेक कर दिया, तो ये अपना कंसीडर नहीं होगा। ठीक है, मैं आपको एग्जांपल देके बता देता हूँ कैसे समझ में आ जाएगा थोड़ा ईजी वे। मान लीजिए आपकी फर्स्ट कैंडल ये बन गई इस तरीके से, सेकंड कैंडल ये बन गई, थर्ड कैंडल ये हो गई, fourth candle sorry fourth candle ये और फिफ्थ। ठीक है, अब जब भी आपका मार्केट देखना, आपका मार्केट क्या करना चाहिए कि फर्स्ट कैंडल का जो हाई है उसको थर्ड कैंडल का लो ब्रेक नहीं करना चाहिए। ठीक है, कैसे मैं समझा देता हूँ यहाँ पे आपको इजी वे में समझ में आ जाएगा। अगर मान लीजिए आपकी फर्स्ट कैंडल कौन सी है, मैं इसको ग्रीन कर देता हूँ यहाँ पे, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है। ठीक है, आपकी जो फर्स्ट कैंडल है इसको, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है। ठीक है, सेकंड कैंडल से कोई मतलब नहीं, अपनी थर्ड कैंडल। अगर थर्ड कैंडल की विक जो है वो कुछ इस तरीके से नीचे आ जाती और फर्स्ट कैंडल का जो हाई है, अब वो आपको भी पता है फर्स्ट कैंडल का हाई कौन से वाला, ये वाला पॉइंट। अगर इस पॉइंट के नीचे की तरफ हल्का सा भी क्लोज देती है या ऐसे कुछ स्वेप अप कर देती है या कैंडल क्लोज दे देती है, तो आपका ये fair value gap consider नहीं होगा इस केस में। कुछ इस तरह कर देती, चाहे वो इसी तरह करे, चाहे हल्का सा लेवल पे करे, इक्वल करे तो भी वो कंसीडर नहीं होगा। यानी कि आपकी इस हाई से ऊपर उसका विक एंड बॉडी दोनों होना चाहिए। ठीक है, अगर इतना सा भी हो ना तो भी चलेगा, कोई इशू नहीं है। अगर इतना सा भी होता है तो यहाँ पे क्या होगा कि आप डायरेक्ट कुछ इस तरीके से यहाँ पे मार्किंग कर सकते हैं। तो ये जो फर्स्ट कैंडल का हाई एंड थर्ड कैंडल का लो बना, यहाँ पे आपका fair value gap हो गया। जब भी मार्केट नेक्स्ट टाइम आएगा इस जोन में टैप करके जाने का ट्राई करेगा। ठीक है, और ये जो पूरी कैंडल हो गई ये आपकी हो गई order block. Order block already मैंने काफ़ी वीडियोस में बताया हुआ है ऑर्डर ब्लॉक क्या होता है, फिर भी आपको मैं और समझा देता हूँ। ये ऑर्डर ब्लॉक हो गया, तो आपके जो पॉजिटिव ज़्यादा चांसेस रहेंगे जहाँ पर fair value gap plus order block रहेगा, वहीं से ज़्यादा संभावना है कि आपका मार्केट जो टैप करके अप साइड जाने का प्लान कर सकता है। ठीक है, तो ये था अप साइड के लिए। ठीक है, सेम सिनेरियो अपन करते हैं इसमें डाउन साइड के लिए। ठीक है, अब डाउन साइड के लिए मैं इसको थोड़ा सा रिवर्स कर प्रोसेस में दिखा देता हूँ। ठीक है, समझिए आपका ये वाला जो कैंडल है इसको अपन मान लेते हैं रेड, यानी कि मार्केट डाउन चल रहा है, रेड कैंडल हो गया। ठीक है, तो आपका जो फर्स्ट वाला कैंडल है कौन सा हुआ, ये वाला फर्स्ट वाला कैंडल हो गया आपका। ठीक है, ये आपका हो गया फर्स्ट कैंडल। ठीक है, फर्स्ट कैंडल का लो एंड थर्ड कैंडल, यानी कि सेकंड से कोई मतलब नहीं, फर्स्ट कैंडल का लो और थर्ड कैंडल का हाई, दोनों के बीच में अच्छा खासा गैप है। देन जब भी मार्केट इस गैप के बीच में आके टैप करेगा तब अपन एक अच्छी खासी एंट्री प्लान कर सकते हैं। आप वेट करना चाहें तो यहाँ से इस ऑर्डर ब्लॉक के लिए भी वेट कर सकते हैं। यह डिपेंड आप पे करता है कि आप एंट्री कहाँ पे ले रहे हैं, किस सिनेरियो पे एंट्री ले रहे हैं, वो सारी चीज़ें आपको चीज़ें देखनी होगी एंट्री लेने से पहले, ठीक है। तो इसको कहते हैं fair value gap, ठीक है। कई लोग इसको इम्बैलेंस भी कहते हैं। इम्बैलेंस का मतलब बैलेंस वो होता है जहाँ पर चीज़ें इक्वली बैलेंस हो चुकी है, ठीक है। यानी कि आपके पास भी पाँच रुपये, मेरे पास भी पाँच रुपये, तो बैलेंस यानी बराबर है। लेकिन जहाँ पे बैलेंस ही नहीं, आपके पास चार रुपये, मेरे पास तीन रुपये, तो इम्बैलेंस यानी चीज़ें इम्बैलेंस है। तो यहाँ पे क्या होता है, जब ये ऐसी बड़ी बड़ी कैंडल्स बनती है तो वहाँ पे क्या होता है, बड़े बड़े मार्केट मेकर्स आते हैं, तो कैंडल्स के बीच में गैप रह जाता है। तो मार्केट क्या करता है, उस गैप को फिल करने के लिए अगेन उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जरूर जाता है। देन वहीं से अगर सेलिंग टाइम में है तो सेल में जाएगा, अगर मार्केट बाइंग पोजीशन में है तो बाई में जाएगा, राइट। आई होप आपको समझ में आ गया होगा ये वाला पॉइंट, राइट। अब सेम इसी में करते हैं कि अगर मान लो इसका विक जो है ऊपर की तरफ हो, ठीक है, यानी कि इसका विक जो है यहाँ पे आ जाता है, अगर इसका जो विक है वो ऊपर की तरफ कुछ इस तरीके से निकलता है यहाँ पे, तो अब यहाँ पे क्या होगा कि ये जो आपका मार्केट है इसने क्या किया कि जो थर्ड कैंडल का जो हाई है उसने फर्स्ट कैंडल के लो को ब्रेक कर दिया। अब ये अपना कंसीडर नहीं होगा, अब इसको छोड़ दो, इस कैंडल पे मूव हो जाओ, ठीक है। इसका कलर चेंज कर देता हूँ मैं, ठीक है। अब ये यहाँ से कंसीडर करना होगा। अब पहली कैंडल ही यही है अपने लिए, ठीक है, क्योंकि ये तो खराब हो गई, ये किसी काम की नहीं रही। अब यहाँ पे क्या हुआ कि इस कैंडल का लो देखना है, ठीक है, इस कैंडल का लो अपन ने पकड़ना है यहाँ से। तो इस कैंडल का लो जब भी आप पकड़ेंगे तो इस कैंडल का लो हो गया और ये थर्ड कैंडल का हाई, ये fair value gap हो गया अपना, ठीक है। अब मार्केट यहाँ से जाने का ट्राई करेगा और ये पूरी की पूरी जो कैंडल है इतनी बड़ी सारी, ये अपना ऑर्डर ब्लॉक की तरह काम करेगा, ठीक है। अब एक चीज़ मैं थोड़ा सा आपको और यहाँ बता देता हूँ, ये जो पॉइंट है, ठीक है, इसके ऊपर ये जो बताओ इसको लिक्विडिटी एरिया कहते हैं, जो वीक वाला पॉइंट होता है। मार्केट कई बार क्या करता है, ऐसे कुछ डाउन में आया, हल्का सा गया, देन यहाँ पे हल्की सी स्वीप मारा and then market move suddenly बहुत डाउन आ जाता है। तो वो क्या करता है, वो सिर्फ लिक्विडिटी लेने जाता है, ठीक है। तो इन चीज़ों का भी थोड़ा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर अब मान लो मार्केट क्या करता है कि आपके इस पॉइंट ऑफ टाइम पे एक बार आता है, देन क्या करता है कि आपको कुछ भी नहीं बचता यहाँ पे ना, तो ये इस तरह से रहता है एंड कुछ इस तरीके से कैंडल्स हो जाती है, अब ये देखिए यहाँ पे कोई फेयर वैल्यू गैप ही नहीं है, तो अब आपको मिड में अगर फेयर वैल्यू गैप मिलता है कहाँ पे, जैसे मान लो मार्केट ने ये कैंडल बना दी यहाँ पे कुछ इस तरीके से, तो आपको इतने बीच के अंदर यहीं से देखना होगा फिर, और कोई चांस नहीं है अपने पास। ये आपका फेयर वैल्यू गैप हो गया और ये क्या हो गया आपका यहाँ से यहाँ तक, ये आपका ऑर्डर ब्लॉक की तरह काम करेगा ये, ठीक है। तो इस तरह से आपको जोन मार्किंग करनी है, तो fair value gap plus order block दोनों चीज़ें आपके यहाँ पे साथ में आ चुकी है, ठीक है। इसी को इम्बैलेंस भी बोलते हैं। अब आपको मैं चार्ट पे कुछ चीज़ें शो करता हूँ जिससे कि ये सारी जो चीज़ें हैं आपको ईजी वे में समझ में आ जाए, ठीक है। थोड़ा सा आप चार्ट की तरफ मूव ऑन करते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने अभी चार्ट ले रखा है करंटली वो वन आवर ले रखा है, ठीक है। आप चाहें तो पंद्रह मिनट में भी कर सकते हैं, बीस मिनट में भी कर सकते हैं, पच्चीस मिनट में भी, पाँच मिनट में, जो आपको सूटेबल टाइमिंग हो आप वहाँ से करिए, ठीक है। ये डाउन पॉइंट है, चार्ट दूसरा लेते हैं, इसमें मार्किंग ऑलरेडी इस पे नहीं है, ठीक है, इस पे समझते हैं। देखिए इसको फिफ्टीन मिनट पे लेते हैं, काफ़ी बड़ा अपने पास चार्ट आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें फेयर वैल्यू गैप हम फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, ये जो कैंडल है ये ये रेड वाली सबसे डाउन वाली, ये फर्स्ट कैंडल, सेकंड कैंडल इसको छोड़ देंगे, थर्ड कैंडल इसने इसका विग ले लिया तो अपने लिए थर्ड कैंडल की विग ये मानी जाएगी, लेकिन इसने भी इसका ले लिया तो अपने पास कुछ नहीं बचा इस पॉइंट ऑफ पे, ठीक है। यहाँ पे भी कुछ नहीं, ये कैंडल बची अब रेड वाली, ये रेड वाली से कुछ इस तरीके से जोन अपन मार्क करते हैं। ये रेड वाली पूरी कैंडल समझना, ठीक है। मैं इसको जोन की तरह दिखाता हूँ। ये इस कैंडल का हाई हो गया और इस पूरी कैंडल को मार्क कर लेते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब ये देखिए कि फर्स्ट कैंडल तो रेड हो गई, सेकंड ये इतनी बड़ी ग्रीन बन गई, तो थर्ड कैंडल कौन सी हुई, ये वाली। तो थर्ड कैंडल का तो क्या हो गया, लो हो गया, और ये जो फर्स्ट कैंडल है ये रेड बॉक्स अपन ने बना ही दिया, तो टोटल रेड बॉक्स को यहीं तक खींच देते हैं, तो यहाँ फेयर वैल्यू गैप भी काउंट हो जाएगा एक साथ पूरा अपना, और यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक भी। अब जब भी मार्केट नेक्स्ट टाइम पे इस जोन में आएगा तो पॉसिबिलिटी कि मार्केट बहुत तेजी से ऊपर जाएगा फिर, ठीक है। सिर्फ यहीं पे देखना है। अब आगे चलते हैं, ऐसा हर जगह नहीं देखना कि यहाँ पे भी इम्बैलेंस बचा हुआ, इम्बैलेंस सही है आपका आंसर, बट ये क्या होगा कि जब भी आप देखो तो या तो बॉटम में देखना या टॉप पे देखना। इसका कैसे एंट्री लेने का तरीका होता है वो मैंने ऑलरेडी बता रखा है। हालांकि ये भी इम्बैलेंस है, ये देखो ये भी इम्बैलेंस है, ठीक है, नो डाउट अच्छा खासा इम्बैलेंस मार्केट ने आपको यहाँ पे दिया है। आगे चलिए।
पुल बैक के अकॉर्डिंग आपको trading लेनी है, ठीक है। आगे चलते हैं थोड़ा सा, देखो ये शानदार टाइमिंग है एंट्री लेने का। कैसे, देखो आपको धीरे धीरे चीज़ें समझ में आ जाएगी, थोड़ा जल्दी मत करना, क्योंकि जब इसको आप समझोगे मार्केट को तभी पैसा बना पाओगे। यहाँ पे क्या हुआ बॉस, यानी कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हो गया। कैसे ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है ये ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारे वीडियोस वगैरह बना रखे हैं, उनमें मैंने आपको दिखाया हुआ है कि बॉस क्या होता है, चौक क्या होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अपना ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ, तो इस जो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ इसका सबसे डाउन पॉइंट कौन सा है, ये वाला, ठीक है, ये वी शेप में बनता है, ये डाउन पॉइंट हो गया। अब यहाँ पे फर्स्ट कैंडल और थर्ड कैंडल के बीच में कुछ भी नहीं बचा हुआ, सब फिल हो चुका ऑलरेडी। तो मार्केट क्या क्या इसको तोड़ने के बाद नीचे आया, तो अपने पास एक तो ये फेयर वैल्यू के फर्स्ट और थर्ड कैंडल के बीच ये बचा, ठीक है, हल्का सा देखो मैं दिखा देता हूँ आपको, ये बचा एंड कुछ ये इस तरीके से। तो देखिए मार्केट ने यहाँ पे टैप किया, देन मार्केट आपका अप जा चुका है, थोड़ा सा ही बचा है लेकिन मार्केट जितना था उसको फिल करने जरूर आया था, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे बचा हुआ है, ये आपका थर्ड कैंडल का हाई, सॉरी फर्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो। तो यहाँ से अगर आप एंट्री प्लान करते हैं, ठीक है, तो आपको एक अच्छी खासी एंट्री मिल सकती थी। कैसे एंट्री लेते आप, क्या करते कि इस जोन को और ये पूरी जो कैंडल है ये आपका ऑर्डर ब्लॉक होता, तो आप यहाँ पर अगर 0.01 का भी लोट साइज लेते हैं, ठीक है, तो आपका अगर लॉस होता तो यहाँ पर पॉइंट फाइव का यानी डेढ़ डॉलर का लॉस होता। अगर आपका प्रॉफिट होता तो लगभग लगभग आप पाँच डॉलर साढ़े चार डॉलर तक आराम से पूरा प्रॉफिट ले सकते थे यहाँ पर, क्योंकि मार्केट और भी अप गया, लेकिन अपन यहीं तक मानते हैं इसको, ठीक है। चार डॉलर आप आराम से यहाँ पे प्रॉफिट ले सकते थे, ठीक है। अब मान लो आपके मार्केट ने क्या किया, इस लेवल को ब्रेक कर दिया, शायद हाँ ब्रेक नहीं किया कि अभी तक, आगे जब भी होगा ब्रेक कर देगा इसको। तो अब देखिए क्या होगा, अब ब्रेक कर दिया मार्केट इसको। तो अब इस पूरे जोन का जो ये हमेशा देखना, जब भी आपका बॉस बनेगा ये वी शेप में बनता है। इस बॉस की खासियत ये होती है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर की। ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट हो गया यहाँ से, और सबसे डाउन पॉइंट को मिलाओ एंड जहाँ पे बॉस हुआ उसको मिलाओ, ठीक है। तो सबसे डाउन पॉइंट कौन सा निकल के आया, ये वाला। तो मार्केट जब भी इसको तोड़ेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चेंज ऑफ स्ट्रक्चर, यानी कि मार्केट फिर नीचे रुकेगा नहीं, फिर मार्केट क्या करेगा, डाउन साइड में जाने का। तो यहाँ पे देखो फेयर वैल्यू गैप कहाँ पे पकड़ने का ट्राई करो, कहीं पे भी नहीं है, यहाँ पे भी नहीं है, कहाँ पे बचा हुआ है, यहाँ पे बचा हुआ है, ठीक है। ये फर्स्ट कैंडल का हाई हो गया ऑर्डर ब्लॉक बना दिया मैंने पूरा का पूरा, और थर्ड कैंडल का ये लो, इतना बड़ा बना है, ठीक है। होगा कभी कभार, कोई दिक्कत नहीं इतना बड़ा। फर्स्ट पोजीशन ये जहाँ से अपन एंट्री प्लान करें। अगर आपका मार्केट यहाँ भी नहीं रुकता है तो फिर मार्केट आपका क्या करेगा, डेफिनेटली इस पॉइंट पे लिक्विडिटी लेगा, देन अप जाने का प्लान करेगा। यहाँ पे भी नहीं रुकता है तो मार्केट आपका क्या करेगा, कुछ इस तरीके से हल्का सा डाउन दिखाया, फिर अप दिखाएगा, फिर डाउन आके सबके ऐसे उड़ाएगा यहाँ पे, फिर हल्का सा अप, सॉरी ये यहाँ पे क्या होगा, थोड़ा सा ऐसा अप दिखाएगा, फिर यहाँ से अप जाने का ट्राई करेगा मार्केट अच्छा खासा, कुछ इस तरह जाने का प्लान करेगा, ठीक है। तो वो कोई दिक्कत नहीं, आपको मैंने आज के इस वीडियो में समझा दिया कि fair value gap क्या होता है, इसको कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, कैसे आप इस पर एंट्री एंड एग्जिट प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें और देखिए, ये आपकी फर्स्ट कैंडल है, इसका हाई एंड थर्ड कैंडल जो है इसका लो इसने ब्रेक किया, हल्का सा बचा हुआ है यहाँ पे, ये देख लीजिए। तो इतने से में मार्केट आपका लेके गया अच्छा खासा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे भी आपका इम्बैलेंस है, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो थोड़ा सा ये चीज़ें आपको इजीली क्लियर हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे भी इम्बैलेंस है, देन यहाँ पे भी इम्बैलेंस बचा हुआ था, इसको मार्केट पहले यहाँ फिल किया, जब मार्केट ओपनिंग हुआ देन अगेन आके इम्बैलेंस को फिल करके गया यहाँ पे। मैं आपको मार्किंग करके दिखा देता हूँ ताकि थोड़ा इजी हो जाए। देख लीजिए यहाँ पे आया, जस्ट हल्का सा गैप था, मार्केट ने यहाँ पे इसको टैप किया, देन मार्केट अप अगेन आया, तो अगली बार मार्केट ने क्या किया, लिक्विडिटी ली यहाँ से, ये लिक्विडिटी पेंडिंग पड़ी हुई थी आपकी, ठीक है। तो आपकी लिक्विडिटी लेने के बाद मार्केट अप गया। और देखिए ये आपका fair value gap था, पूरा का पूरा जोन fair value gap में मार्केट आया, देन अच्छा खासा मूव दिया, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ कि अब यहाँ से इसने लिक्विडिटी ली है, कैंडल क्लोज नहीं दी है, लिक्विडिटी ली है, और फाइनली यहाँ जाके इसने कैंडल क्लोज किया मार्केट में, ठीक है। बट यहाँ पे कैंडल क्लोज करने के बाद क्या हुआ कि जब ये कैंडल क्लोज हुई तो यहाँ पे अगेन इसने अच्छी खासी एक बाइंग कैंडल बना डाली। ये आपका ये भी fair value gap है, फर्स्ट कैंडल का हाई, ठीक है, एंड थर्ड कैंडल का लो, तो आप इसको भी मार्क कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट कैंडल का हाई हो जाएगा आपका, ठीक है, और ये थर्ड कैंडल का लो, ये भी आपका ऑर्डर ब्लॉक की तरह काम करेगा, ठीक है। उसके अलावा ये देखिए फर्स्ट कैंडल का हाई एंड देन ये आपका थर्ड कैंडल का लो, ठीक है, सॉरी।
थर्ड कैंडल का लो। तो यहाँ पे भी देखिए अच्छे खासे गैप को मार्केट ने टैप किया एंड देन मार्केट अप। अब कई लोग ये सोचेंगे कि बीच में जाएगा तो कैसे पता चलेगा, ये देखिए लिक्विडिटी पॉइंट है, लिक्विडिटी होती है जहाँ विग वगैरह काफ़ी सारी होती है, ठीक है। इस टाइम पे क्या थे, यहाँ पे काफ़ी सारे ऐसे मार्केट मेकर्स थे जो इस मार्केट को क्या कर रहे थे, बार बार डाउन ले जाना चाहते थे, लेकिन कुछ उनके अगेंस्ट थे जो मार्केट को अप ले जाना चाहते थे, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पे जितनी भी कैंडल बनी सब इतनी बड़ी बड़ी विग है, मतलब मार्केट नीचे है फिर उसको ऊपर ले गए, फिर मार्केट नीचे है फिर ऊपर ले गए। तो ये कुछ इस तरह के पॉइंट्स होते हैं जहाँ आपको मास्टर करना होगा, समझना होगा, ठीक है। उसके बाद ये देखिए ये यहाँ पे fair value gap, three candles के बीच में फर्स्ट कैंडल का high, second candle sorry third candle का लो, और आपका ये ऑर्डर ब्लॉक यहाँ तक, ठीक है। सेम इसी तरह आपको सारी चीज़ें करनी होगी। अब आपका मार्केट डाउन जा रहा है तो उस केस में क्या करोगे, ये फर्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे फर्स्ट कैंडल का हाई और थर्ड कैंडल का लो, और ये ऊपर देखें तो ऊपर पूरा का पूरा एक ऑर्डर ब्लॉक हो गया यहाँ से, ये ऑर्डर ब्लॉक, इसी से मार्केट डाउन आने का ट्राई करेगा, ठीक है। प्रैक्टिस के लिए आप कर सकते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ये आपका फर्स्ट कैंडल रेड हो गया और थर्ड कैंडल भी रेड हो गया यहाँ तक। ये देखिए यहाँ से भी मार्केट ने मूव दिया है नीचे की तरफ। ये फर्स्ट कैंडल आपकी हो गई। अब इसमें देखिए यहाँ पे आप नहीं बनाओगे, ऐसे नहीं कि ये थर्ड कैंडल है, नहीं, जो ऊपर आते जाए, चाहे यहाँ पे भी आके मिले ना यहाँ पे, तो भी वही कंसीडर होगा। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ तक मार्केट आया, ठीक है। अब इसको आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए जैसे ही मार्केट ने यहाँ टैप किया तो यहाँ पर एक अच्छी खासी आपको सेलिंग दी है। कितनी दी है बता देता हूँ, लगभग लगभग आपको यहाँ पे आठ डॉलर का मार्केट ने सेलिंग दिया है, ठीक है। तो आपको इस तरीके से क्या करना होगा कि फेयर वैल्यू के फाइंड आउट करना होगा। आई होप आपका ये वीडियो जो है आपको पसंद आएगा। Thank you so much everyone.